रक्षा विशेषज्ञ कर रहे भारतीय नौसेना की तारीफ। अदन की खाड़ी और अरब सागर में हमलों के शिकार व्यापारिक जहाज़ों को भारतीय नौसेना से समय पर मिल रही मदद के लिए दुनिया भारत को सराह रही है। कई रक्षा विशेषज्ञ और विद्वानों ने इसके लिए भारत को सुपर पावर बताया, वहीं मदद के लिए चीन की ओर देखना बंद करने की भी सिफारिश की है। इस बीच नौसेना के आईएनएस विशाखापट्टनम ने खाड़ी में हूती आतंकियों के ड्रोन हमले के शिकार व्यापारिक जहाज मार्लिन लुआंडा में लगी आग बुझा ली है। इस नए मिशन की सफलता के बाद यूरोप के अध्ययनकर्ता व इतिहासकार मार्टिन सॉरबेरी ने लिखा, अब चीजें भारत ने अपने हाथ में ले ली हैं, महाशक्ति का उदय हो रहा है, हमें चीन की तरफ मदद की अपेक्षा से देखना बंद कर देना चाहिए। रक्षा विश्लेषक डेमियन सिमन ने भी मिशन में भारत के योगदान का विश्लेषण किया है। ब्रिटिश पत्रकार मार्क अर्बन ने लिखा, उभरती हुई महान शक्तियों में यह देखना शानदार है कि भारत कैसे अदन की खाड़ी और लाल सागर में संकट के समय उभर कर आया है। चीन ऐसा कुछ नहीं कर पा रहा। इसी तरह अमीरात में मौजूद विशेषज्ञ हसन सजवानी ने अदन में भारतीय नौसेना की कार्रवाई को सराहा और नौसेना से जारी जानकारी को अपने अकाउंट पर रिपोस्ट किया। केंद्र सरकार ने बुलाई सर्वदलीय बैठक। इस बार सरकार का बजट सत्र 31 जनवरी से 9 फरवरी के बीच चलेगा। इस दौरान 1 फरवरी को केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण अंतरिम बजट पेश करेंगी। केंद्र सरकार ने परंपरा को निभाते हुए बजट सत्र से पहले सर्वदलीय बैठक बुलाई है। सरकार ने मंगलवार सुबह साढ़े ग्यारह बजे सभी दलों से इस चर्चा में शामिल होने की अपील की है। गौरतलब है कि यह pm modi के दूसरे कार्यकाल का अंतरिम बजट है। इसमें सरकार अगले वित्त वर्ष के लिए अपना एजेंडा सामने रखेगी। इसके अलावा सरकार राजनीतिक दलों को अपने मुद्दों के बारे में भी जानकारी देगी। गौरतलब है कि इस बार सरकार का बजट सत्र 31 जनवरी से 9 फरवरी के बीच चलेगा। इस दौरान 1 फरवरी को केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण अंतरिम बजट पेश करेंगी। लोकसभा चुनाव के बाद नई सरकार के वित्त मंत्री पूर्ण बजट पेश करते हैं। Delhi police training school में लगी आग। दिल्ली के वजीराबाद इलाके में पुलिस ट्रेनिंग स्कूल के मालखाने में आग लगने की सूचना मिली। मामले की सूचना मिलते ही दमकल विभाग की आठ गाड़ियां मौके पर पहुंची थीं। मिली जानकारी के मुताबिक आग लगने की खबर पुलिस मालखाने से मिली थी। रेस्क्यू के लिए वहां दमकल विभाग ने आठ गाड़ियों को भेजा। पुलिस मालखाने में कम से कम 204 पहिया वाहन और 250 दो पहिया वाहन चपेट में आ गए। मालाखाना 500 स्क्वायर यार्ड में बना हुआ है। रिपोर्ट के मुताबिक बीती रात को वजीराबाद में पुलिस ट्रेनिंग स्कूल में भीषण आग लग गई, जहां रेस्क्यू के लिए दमकल विभाग ने कई गाड़ियां पहुंची। सोमवार सुबह चार बजकर पंद्रह मिनट पर आग पर काबू पाया गया। आग बुझने के बाद वजीराबाद के पुलिस ट्रेनिंग स्कूल के मालखान से जो तस्वीरें सामने आई हैं, वो उस वक्त के मंजर को बयां कर रही हैं जब वहां पर खड़ी गाड़ियों में आग लगी थी। दमकल विभाग को भी आग पर काबू पाने के लिए कड़ी मशक्कत करनी पड़ी। हालांकि आग बुझने तक सब कुछ जल चुका था। पुलिस ने बताया कि मालखाने में 200 कारें और 250 दोपहिया वाहन मौजूद थे जो जलकर राख हो गए हैं। हालांकि राहत की बात यह है कि इस हादसे में किसी के हताहत होने की जानकारी नहीं मिली है। test से बाहर हो सकते हैं Ravindra Jadeja. भारत और इंग्लैंड के बीच test सीरीज में टीम इंडिया के लिए परेशानियां कम होने का नाम नहीं ले रही हैं। पहले टीम के स्टार बल्लेबाज विराट कोहली शुरुआती दो मुकाबलों से बाहर हुए, फिर भारत को पहले test में करीबी अंतर से हार झेलनी पड़ी। अब टीम के स्टार ऑलराउंडर Ravindra Jadeja का भी दूसरे test मैच में खेलना मुश्किल है। हैदराबाद में पहले test के चौथे दिन बेन स्टोक्स ने जडेजा को रन आउट किया था। आउट होने के बाद जब जडेजा पवेलियन लौट रहे थे तो ऐसा लगा कि उन्हें कोई परेशानी है। अब यह साफ हो चुका है कि उन्हें हैमस्ट्रिंग की समस्या है और दूसरे मुकाबले में उनका खेलना मुश्किल है। पहले मैच में जडेजा के रन आउट होने की वजह से टीम इंडिया को हार झेलनी पड़ी। उनका विकेट मैच का निर्णायक मोड़ साबित हुआ। दूसरा test 2 फरवरी से शुरू होने वाला है। भारत के नंबर एक ऑलराउंडर का विशाखापत्तनम में खेलना मुश्किल है। भारत की पहली पारी में Ravindra Jadeja सत्तासी रनों के साथ शीर्ष स्कोरर रहे और दो पारियों में पांच विकेट भी लिए। जडेजा की हैमस्ट्रिंग मांसपेशियों में खिंचाव आ गया है। दूसरी पारी में तेजी से रन भागने की कोशिश कर रहे थे और इसी रन को वह पूरा नहीं कर सके। Gyanvapi मामले में Supreme Court पहुंचा हिंदू पक्ष। Gyanvapi मामले में हिंदू पक्ष ने Supreme Court में याचिका दायर की है। हिंदू पक्ष ने कोर्ट से कहा है कि वह 19 मई 2023 को दिए अपने उस आदेश में बदलाव करे जिसके तहत परिसर में जिस जगह पर शिवलिंग मिली थी उस जगह पर वैज्ञानिक सर्वे पर लगी रोक को हटाया जा सके। याचिका में मांग की गई है कि कोर्ट पुरातत्व विभाग एएसआई के महानिदेशक को Gyanvapi की उस जगह पर सर्वे के निर्देश दे जिस जगह पर कथित तौर पर शिवलिंग होने की बात कही गई थी, ताकि सील्ड क्षेत्र में मौजूद उस शिवलिंग को बिना नुकसान पहुंचाए उसकी प्रकृति और उससे जुड़े अन्य तथ्यों का पता लगाया जा सके। इसके साथ ही याचिका में मांग की गई है कि सर्वे को परिसर में बनी नई और कृत्रिम दीवारों को हटाने के बाद ही सर्वे किया जाए। इसके अलावा अन्य सील जगहों पर भी खुदाई और अन्य वैज्ञानिक तरीकों से सर्वे किए जाएं और रिपोर्ट अदालत को दी जाए। गौरतलब है कि इससे पहले Gyanvapi मामले में हिंदू पक्ष के वकील विष्णु शंकर जैन ने कहा था कि वजूखाने का एएसआई सर्वेक्षण कराने की मांग के साथ वे Supreme Court में आवेदन करेंगे।
हेमंत सोरेन के आवास पर पहुंची ed की टीम। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के दिल्ली स्थित आवास पर प्रवर्तन निदेशालय की एक टीम सोमवार सुबह ही पहुंच गई। गौरतलब है कि ed ने पहले ही सोरेन को कथित भूमि घोटाला मामले में पूछताछ के लिए पेश होने को कहा था। एजेंसी ने चेतावनी दी थी कि सोरेन या तो पेशी के लिए 29 या 31 जनवरी की तारीख दें या फिर ed के अधिकारी खुद ही उनसे पूछताछ करने पहुंच जाएंगे। सीएम सोरेन के खिलाफ ed की तरफ से नौ समन जारी हैं। ed की तरफ से हेमंत सोरेन को अब तक नौ समन जारी किए गए हैं। आठवें समन में पूछताछ के लिए पेश होने को कहा था। इस पर हेमंत सोरेन ने 20 जनवरी को ed को उनके आवास पर पूछताछ के लिए आने को कहा था। ed के समन के खिलाफ सीएम Hemant Soren Supreme Court में याचिका दायर कर चुके हैं, लेकिन Supreme Court ने हेमंत सोरेन की याचिका खारिज कर दी थी। उत्तर भारत में इस बीमारी को लेकर अलर्ट। सर्दी खांसी सहित ठंड के मौसम में होने वाली स्वास्थ्य समस्याओं के साथ इन दिनों उत्तर भारत के कई राज्यों में बच्चों में बढ़ती एक बीमारी को लेकर विशेषज्ञों ने अलर्ट किया है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश सहित कई अन्य राज्यों के अस्पतालों में इन दिनों कंठमाला के मामले तेजी से बढ़ रहे हैं। ये एक प्रकार का संक्रामक रोग है जिससे बच्चे सबसे ज्यादा प्रभावित होते हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक हिमाचल प्रदेश के हमीरपुर में स्वास्थ्य विशेषज्ञों ने छोटे बच्चों में कंठमाला के तेजी से फैलने को लेकर सभी लोगों को अलर्ट किया है। मुख्य चिकित्सा अधिकारी ने बताया, जिला मुख्यालय में लगभग 35 से अधिक मामलों की पुष्टि की गई है। पाँच दस वर्ष की आयु के बच्चे इससे सबसे ज्यादा प्रभावित हो रहे हैं। UCC पर CM Dhami ने दिया बड़ा बयान। मुख्यमंत्री धामी ने कहा कि एक भारत श्रेष्ठ भारत के विजन और चुनाव से पूर्व प्रदेश की जनता के समक्ष संकल्प रखे गए थे। संकल्प एवं उनकी आकांक्षाओं के अनुरूप हमारी सरकार प्रदेश में समान नागरिक संहिता लागू करने के लिए सदैव प्रतिबद्ध रही है। CM Dhami ने कहा कि यूनिफॉर्म सिविल कोड का मसौदा तैयार करने के लिए बनी कमेटी 2 फरवरी को अपना ड्राफ्ट प्रदेश सरकार को सौंपेगी और हम आगामी विधानसभा सत्र में विधेयक लाकर समान नागरिक संहिता को प्रदेश में लागू करेंगे। समान नागरिक संहिता के लिए गठित विशेषज्ञ समिति का चौथी बार कार्यकाल बढ़ा है। उत्तर प्रदेश के जिला बरेली की तहसील नवाबगंज अंतर्गत विलयधाम हाईवे से सीधे सितारगंज को जोड़ने के लिए केंद्र सरकार की भारत माला रोड प्रस्तावित है, जो इस क्षेत्र के कई ग्रामों के रकबे से होकर निकलनी है। इस योजना के तहत रिठौरा के पास से इस क्षेत्र के लाड़पुर, गरेम, बहोर नगला, फरीदापुर गांगा उर्फ नवादा, बथुआ व गरगर गैया ग्रामों के किसानों के खेतों का रकबा आना है। इस योजना में विभाग द्वारा 180 फीट चौड़ाई का क्षेत्र अधिग्रहित कर चौड़ा मार्ग बनना है, जिसमें किसानों के खेतों का अच्छा खासा हिस्सा फंस रहा है।
आपका?
नफीस अहमद।
कहाँ के रहने वाले?
नवाबगंज।
ये जो अ, मशीन चल रही है, ये के- किस चीज़ की मशीन चल रही है?
ये रोड हाईवे निकल रहा है, राष्ट्रीय राजमार्ग।
राष्ट्रीय राजमार्ग।
जी।
आपकी ज़मीन कहाँ पर है, खेत?
यही बराबर में है, बथुआ में।
क्या आपको मुआवजा मिला?
मुआवजा भी एक रुपया नहीं मिला।
नहीं मिला?
नहीं मिला।
तो क्या चाहते हैं आप?
हमें मुआवजा दे दें, अपनी रोड जमीन जो है अधिग्रहण कर लें रोड वाले।
तो ए, मशीन रोकी गई है क्या?
मशीन रोकी नहीं गई है, मशीन वालों से सिर्फ बात की जा रही है कि हमें भाई पैसा मिला नहीं है, आप हमारे।
कितने लोग हैं जिन जिनके खेत आ रहे हैं, क्या क्या नाम है उनके?
बहुत नाम है, करीब पचास लोग हैं।
कुछ कुछ तो नाम मालूम होंगे आपको?
राम राम मेरा
फहीम है, अजीज खां है और उस्मान, वकील भाई, जलील भाई, बहुत सारे लोग हैं।
अजीज खां, उस्मान वकीला भाई, जलील भाई, बाबा
और
वो तो पूरी लिस्ट
कल्लू ट्रैक्टर, छोटन ट्रैक्टर, इन रईस भाई,
ये ये बथुआ हार में ही पड़ते हैं सब?
मुन्ने खां,
सब बथुआ में पड़ना है। फारूक डॉक्टर।
बराबर में नमाजा है।
बथुआ नवादा, उ- उसमें भी आपकी जगह है?
जी।
हाँ।
हाँ, उसमें भी है।
अच्छा।
उत्तर प्रदेश के जिला बरेली की तहसील नवाबगंज में नगरवासी Sufi इमदाद मियाँ को चालीसवें पर खानकाहे सावरिया इमदादिया पर तीन रोज़ा Urs का आज एहतमाम हो गया। Urs में बहेड़ी अच्छे मियाँ दरगाह के सज्जादानशीन फरीद मियाँ, घेरे शरीफ के सज्जादानशीन शाहिद मियाँ, दिल्ली के अशफाक मियाँ कादरी व तंजीम उलमाए इस्लाम दिल्ली के चेयरमैन आदि ने शिरकत फरमाकर मुरीदों को खिताब किया तो कब्बाल रईस अहमद साबरी ने अपने कलाम पेश किए। कुल की रस्म के साथ आज Urs का एहतमाम हो गया। इस मौके पर सभासद जलील अहमद, इरशाद अहमद, मोहम्मद जफर, पप्पू टेलर, तौहीद अहमद अंसारी व गुड्डू मिसवाती साहिद बड़ी तादाद में मियाँ के मुरीद मौजूद रहे।